Hello students, welcome back. हम पढ़ रहे हैं परसेंटेज और आज उससे जुड़ी हुई कुछ प्रॉब्लम्स हम डिस्कस करते हैं। कल सिंपल क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए थे। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन है कि a molecule of water is made up of two atom of hydrogen and one atom of oxygen. Because formula क्या होता है ऑक्सीजन वाटर का, वाटर के एक मॉलिक्यूल का H two O. So you have to tell what percent of atom of a water molecule is oxygen. यानी कि जो वाटर मॉलिक्यूल में जितने भी एटम हैं उसमें से ऑक्सीजन के जो एटम हैं वो कितने परसेंट हैं। तो आपको ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स की वाटर मॉलिक्यूल में परसेंटेज निकालनी है। तो हम क्या लिखेंगे, number of hydrogen atom in water molecule and number of oxygen atom in a water molecule. So what, यानी कि कितना हो गया, number of hydrogen atom in a water molecule is equal to two and number of oxygen atom in a water molecule is equal to one. अब हमें इसको आ, क्या करना है, परसेंटेज बतानी है। परसेंटेज यानी कि पहले हमें क्या पता होना चाहिए, आ, ये पता होना चाहिए कि टोटल जो है वो कितना है भाई। So total atoms in a water molecule कितना हो जाएगा, two plus one is equal to three. तो अब आपको बतानी है परसेंटेज किसकी, what amount of oxygen, oxygen की परसेंटेज बतानी है। पहले फ्रैक्शन बना लो और फ्रैक्शन से आप कन्वर्ट कर सकते हो। तो फ्रैक्शन हम कैसे बनाते हैं भाई, ऑक्सीजन की फ्रैक्शन, ऑक्सीजन के वाटर मॉलिक्यूल कितने फ्रैक्शन में है अगर वो बताना है तो हम क्या लिखेंगे वहाँ पे कि ऑक्सीजन का क्या, जितने नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल हैं ऑक्सीजन में, सॉरी एक वाटर मॉलिक्यूल में जितने नंबर ऑफ एटम है ऑक्सीजन के वो आपका न्यूमरेटर रहेगा और divide by total number of molecule. So percentage of oxygen atom in a water molecule is equal to कितना रहेगा यहाँ पर, ऊपर आएगा वन because oxygen के एटम कितने हैं वन और टोटल कितने हैं थ्री। परसेंटेज के लिए हम इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, हंड्रेड परसेंट से। जब आप इसको सोल्व करोगे तो आपका कितना रहेगा one by three, one by three, या फिर कैंसिल होगा नहीं तो हंड्रेड को सीधा थ्री से क्या कर दीजिए आप डिवाइड करके देखोगे तो आपका आंसर जो आपको मिलेगा थर्टी थ्री पॉइंट थ्री। ये लगातार चलता रहेगा तो इसके ऊपर बार लगा दो परसेंट, तो थर्टी थ्री पॉइंट थ्री परसेंट क्या हो गया वहाँ पर ऑक्सीजन एटम है कहाँ पे, एक वाटर मॉलिक्यूल के अंदर। क्लियर।
उसी तरीके से अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो क्या है, sterling silver is an alloy combining 925 part of pure silver and 75 parts of another metal such as copper. What percent of sterling silver is not pure silver? तो यहाँ पे क्या एलोय को तो आप समझते हो कि एलोय क्या होता है, जब दो मेटल या नॉन मेटल्स आपस में मिलती हैं तो उस समय वहाँ पे क्या बनता है, जो नया सब्सटेंस जो तैयार होता है उसको हम एलोय बोलते हैं। तो यानी कि स्टर्लिंग सिल्वर भी एक क्या है, एलोय है, जिसके अंदर जो पार्ट्स हैं, प्योर सिल्वर कितने प्योर सिल्वर के पार्ट्स कितने वहाँ पे 925। तो आप क्या लिखोगे, parts of pure silver is in a sterling silver. क्या लिखेंगे, parts of pure silver in sterling silver is equal to 925। उसके बाद है parts of other metal is equal to 75। तो आपको निकालना है, अदर मेटल में कुछ भी हो सकता है, कॉपर है जैसे, और what percent of sterling silver is not pure copper, sorry not pure silver. तो आपको बताना है कि स्टर्लिंग सिल्वर के अंदर कितने परसेंट जो है वो प्योर सिल्वर नहीं है। तो प्योर सिल्वर के कितने थे ना, ना होने के, यानी कि अदर मेटल कितनी है 75, और डिवाइड में क्या करेंगे टोटल, टोटल कितना हो जाएगा 925 को और 75 को ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा 1000। तो 75 divide by 1000 is equal to into 100%, वही आपका क्या आ जाएगा आंसर जब आप उसको सोल्व करोगे तो। उसके बाद नेक्स्ट है Prashant spend 4 hour a day on his self study. Prashant जो है सेल्फ स्टडी के ऊपर एक दिन में से 4 घंटे लगाता है। 1 our playing video game, एक आवर के लिए वो वीडियो गेम खेलता है, and 1 hour in doing workout in fitness centre, तो एक घंटा वो फिटनेस सेंटर में वर्कआउट करने पे लगाता है। So you have to tell what percent of the day does Prashant spend on these activities, यानी कि इन सभी एक्टिविटीज़ पर कितने परसेंट दिन का वो जो है समय व्यतीत करता है। सो, आप क्या लिखोगे, number of hour Prashant spend on self study is equal to 4 hour. तो सेल्फ स्टडी के ऊपर कितना हो जाएगा 4 आवर सेल्फ स्टडी। और उसके बाद है नेक्स्ट वीडियो गेम प्ले करने पे कितना लगता है वो, वीडियो गेम पे लगा 1 आवर एंड वर्कआउट पर कितने लगाता है वहाँ पर भी 1 आवर। तो टोटल टाइम कितना हो गया भैया, 4 प्लस 1 प्लस 1 कितना हुआ 6 आवर। और a day is equal to एक दिन किसके बराबर होता है, आवर में अगर हम कन्वर्ट करें तो ट्वेंटी फोर आवर। सो आपको पता लगाना है अब सिक्स आवर जो हो ट्वेंटी फोर आवर का कितने परसेंट है। तो कैसे पता लगाएंगे? फ्रैक्शन में अगर परसेंटेज में आपको निकालना है तो six divide by twenty four into, sorry yes yes six divide by twenty four into hundred percent, क्योंकि ऊपर क्या जो मतलब जिस भी चीज़ का आपको टाइम दिया गया था उन सभी का परसेंटेज पूछा है तो सभी का ऐड करके आपकी बार ऊपर आ जाएगा। और टोटल क्या आएगा, जो एक दिन में कितने आवर होते हैं, क्योंकि आवर में है यहाँ पे टाइम, तो आवर एक दिन के हम आवर ही निकालेंगे। तो इंटू हंड्रेड परसेंट ये कैंसिल हो गया फोर पर और ये कैंसिल हो गया ट्वेंटी फाइव पे। सो आंसर आपका कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट। आप लिखेंगे अच्छे से ये कि टाइम स्पेंड या फिर उनका नाम क्या है, Prashant spend on video game is equal to four hour, Prashant spend on sorry on self study is equal to four hour, Prashant spend on video game is equal to one hour, on workout is equal to one hour. ठीक है, तो इस तरीके से आप क्वेश्चन सोल्व कर लेंगे और आपकी एक्सरसाइज जो है एट ए अब होती है कंप्लीट। नेक्स्ट एक्सरसाइज बहुत ईजी है, वहाँ पर आपको क्या निकालना है, एक अमाउंट दे दी जाएगी, उसका ये बताना होगा कि कोई भी परसेंटेज आपसे पूछ ली जाएगी कि वो कितने परसेंट। अभी तो हमने ये बताया है, नहीं वो नंबर क्या है, वो अमाउंट आपको निकालनी होगी। अभी तो हमने परसेंटेज निकालना सीखा है, वहाँ पे परसेंटेज दे रखी है, आपको वैल्यू निकालनी है। फॉर एग्जाम्पल जैसे पहला ही क्वेश्चन है आपका twenty five percent of thirty two. So जब भी आप इनको सोल्व करोगे तो ट्वेंटी फाइव परसेंट को फ्रैक्शन में हम क्या लिखेंगे, twenty five divide by hundred, of की जगह multiply and is equal to thirty two. यहाँ पर कैंसिल हुआ फोर और इसको कैंसिल किया इसने एट, सो एट। तो आप क्या लिखोगे कि twenty five percent of thirty two is eight. Clear? इसी तरीके से बाकी क्वेश्चंस। अब ऐसा नहीं है कि परसेंटेज आपको हंड्रेड से नीचे ही हो सकती है, कई बार ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है जैसे कि सपोज आपको क्वेश्चन दे दिया जाए one hundred twenty percent of rupees sixty five. So ये आपको जब सोल्व करना है तो हम क्या लिखेंगे, वन हंड्रेड ट्वेंटी परसेंट का क्या मतलब हुआ, one hundred twenty divide by hundred, percent का मतलब divide by hundred, of into of की जगह पे multiply and rupees sixty five. So जब आप सोल्व करोगे इसको तो यहाँ से आप देखना इस सिक्स पे कैंसिल हो गया, ये फाइव पे कैंसिल हो गया और यहाँ पर ये thirteen, so thirteen six ज़ा सेवेंटी एट रुपीज़ आपका क्या आ गया आंसर, तो रुपीज़ सेवेंटी एट। तो आप लिखेंगे फिर one hundred twenty percent of rupees sixty five is rupees seventy eight. Clear? ये तो अब सेकंड जो क्वेश्चन रहेगा वहाँ पर आपको जैसे कि मिक्स्ड फ्रैक्शन के रूप में भी दिया जा सकता है। ये क्वेश्चन है आपका sixteen whole two by three percent of four hundred eighty metre. तो इसको आप कैसे सोल्व करोगे? पहले इसको हम सोल्व करते हैं। सिक्सटीन थ्री ज़ा forty eight and plus two fifty by three percent means divide में हंड्रेड, यानी कि जो ऑलरेडी डिवाइड में है उसके मल्टीप्लाई में हंड्रेड, फिर मल्टीप्लाई वन फोर हंड्रेड एटी। सो ये कैंसिल हो गया टू पे, और यहाँ से थ्री टू ज़ा सिक्स, यानी कि कितना बचा one by six multiply four hundred eighty which is equal to eighty. So कितना आ गया आपका sixteen whole two by three percent of four hundred eighty metre, sorry is unit जो है वो आपको साथ में रखनी है, इज एटी मीटर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वहाँ पर आपको क्या है, जो शुरू में अमाउंट दी गई है वो किलोमीटर है, बाद में जो अमाउंट दे दी गई है वो आपको मीटर में कन्वर्ट करके बताना है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को आप कैसे सोल्व करोगे? जैसे कि एक क्वेश्चन है आपका thirty six percent of one point five kilometre is equal to, यहाँ पे dash fill in the blank है आपके लिए, और आगे मीटर, यानी कि किलोमीटर को मीटर में आपको बताना है। तो पहले इसको सिंपल सोल्व कर लें आप किलोमीटर में ही। तो कैसे रहेगा, thirty six percent means thirty six divide by hundred of की जगह पे multiply into one point five. One point five का आप चाहो तो कितना लिख सकते हो, फिफ्टीन बाई टेन किलोमीटर। ठीक है, तो इतना सोल्व करने के बाद अब देखो यहाँ पे कैंसिल भी नहीं हो रहा है, तो आप सिंपल क्या करें, अब किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लें। अब आपको ये तो कन्वर्जन पता होना चाहिए, पहले सिखा चुके हैं आपको। So thirty six divide by hundred into kilometre है तो उसको मीटर में कन्वर्ट करना है, तो किससे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, थाउजेंड से। सो, ये कित अब क्या हो जाएगा मीटर, तो यहाँ पे टेन से वन ज़ीरो कैंसिल, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल, तो कितना हो गया सिंपल, जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव हंड्रेड फोर्टी मीटर। तो यानी कि यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा फाइव हंड्रेड फोर्टी मीटर। बट आप ये कैलकुलेशन जो है ये भी सोल्व करके दिखाओगे फेयर कॉपी में, ना कि सिर्फ फिल इन the blank को फिल करोगे। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आपको कन्वर्ट करना है, मीटर दे रखा है वहाँ से फिर आपको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन में डेज को आवर में कन्वर्ट करने हैं।
फिर आते हैं question number third, fourth and fifth, जहाँ पर इसी टाइप की प्रॉब्लम है जो हमने डिस्कस की थी। बस यहाँ पर, अ, जो रहेंगी वो इस टाइप की, यानी कि अमाउंट आपको निकालनी है। जैसे कि एक क्वेश्चन है आपका, in a referendum 68% of the 85,800 voter voted yes, यानी कि टोटल वोटर कितने दे रखे हैं 85,800, और उसमें से 68% ने क्या बोला है yes, and the rest voted no, बाकियों ने क्या बोल, अ, नो के ऊपर वोट किया है। तो you have to tell how many voted no, तो आपको नंबर बताने हैं किसके, नो बोलने वालों के। तो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए कि अब आपको नंबर निकालने हैं, तो किस तरीके से निकलेगा। यहाँ पे सबसे पहले तो आपको टोटल वोटर दे रखा है which is equal to 85,800। Next है आपका, अ, voter voted yes, voter vote yes, या वो कितने हैं 68%, यानी कि जितने भी हैं टोटल के 68% ने यस कहा है, द रेस्ट सेज नो। तो यानी कि वोटर वोट्स वोटेड नो पे कितने आ गए भाई, अब 68% है तो अब नो बोलने वाले कितने परसेंट बचे, 100 माइनस 68%, क्योंकि यस और नो दो ही पॉसिबिलिटी है ना फिर। अ, तो यहाँ पर कितना हो गया आपका 100 माइनस 68 जब आपने किया तो कितना हो गया 32। तो अब आपको क्या, यानी कि ये तो क्या है परसेंटेज में है, आपको बताना क्या है हाउ मैनी, यानी कि नंबर आपको बताने हैं। तो आप क्या लिखोगे, number of voter voted no, क्या लिखेंगे number of voter voted no, तो वो कितना हो जाएगा number of voter voted no is equal to 32% of किसका भाई टोटल, टोटल कितना था 85,800, और अब आप इसको सोल्व करना सीख ही चुके हो, 32 डिवाइड बाई 100 इंटू 85,800, वहाँ से कैलकुलेट करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। So that's it for today, your exercise 8B is complete now. Next exercise next video lecture में, अ, सोल्व करेंगे, तब तक के लिए बाय बाय स्टूडेंट्स।